Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे बेसन का बहुत ही टेस्टी सालन। और जब आपके घर में कोई सब्ज़ी वगैरह ना हो तो आप सिर्फ बेसन से ये बहुत ही ज़बरदस्त सालन बनाकर रेडी कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनता है और जल्दी से बनकर रेडी हो जाता है। तो चलिए आइए हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कप बेसन। तो बस हमें यहाँ पर एक कप बेसन लेना है और हमारा ये ज़बरदस्त सालन बनकर रेडी हो जाएगा। यहाँ पर मैंने कुछ सब यहाँ पर मैंने आधी प्याज कट की है बारीक, हरी मिर्च, हरा धनिया कट किया है, आधा चम्मच ज़ीरा लिया है और यहाँ पर लिया है मैंने एक चम्मच नमक और ज़ीरा गरम मसाला पाउडर लिया है आधा चम्मच। तो चलिए आइए इसको बनाते हैं। इसको बनाने के लिए जो हमने यहाँ पर ये सब हरा धनिया, प्याज, हरी मिर्च मसाले लिए थे और अब हमने जो एक कप बेसन लिया था वो भी हमें इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्लेम को मैंने बिल्कुल भी अभी ऑन नहीं किया है, अभी पहले हमें इसको सही से मिक्स करना है। तो मैंने यहाँ पर एक नॉन स्टिक कढ़ाई ली है, इसके अंदर मैंने बेसन और जो मैंने कटिंग कर कर रखी थी प्याज वगैरह वो ऐड कर दिया है। अब यहाँ पर मैंने डेढ़ दो कप पानी ऐड किया है। जितना हमने बेसन लिया है उसका हमने डबल पानी ऐड किया है और हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसको इस तरीके से हमें घोल बना लेना है। फ्लेम को हमें ऑन नहीं करना है जब तक हमारा इसमें एक भी लम्स नहीं रहे, हमें बिल्कुल भी फ्लेम ऑफ ऑन नहीं करनी है। अब हमें यहाँ पर एक चम्मच ऑयल ऐड कर देना है। यहाँ पर एक बड़ा चम्मच मैंने ऑयल ऐड किया है और ऑयल ऐड करने के बाद मैंने आधा कप पानी ऐड और किया है, यानी कि मैंने टोटल ढाई कप पानी ऐड किया है। यहाँ पर हमें बस इतना ही पानी ऐड करना है और अब हमें गैस की फ्लेम को ऑन करना है। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है, फ्लेम हमने ऑन कर दी है और अब हमें इसको चलाते रहना है लगातार। फ्लेम को हमें हाई रखना है और इसको हमें लगातार चलाना है। ये देखिए इस तरीके से ये हो जाएगा। हमने हाई फ्लेम पर इसको अच्छे से पकाया है, इतना पक जाना चाहिए। अगर ये सही से नहीं पकेगा तो आपकी जो हमें इसको जमाना है बेसन की कतली तो ये अच्छे से नहीं जमेंगी। तो देखिए इतना ही हमें इसको थिक रखना है, आप देख सकते हैं। अब हमें फ्लेम को ऑफ कर देना है। ये बिल्कुल हमारा एकदम रेडी हो गया है जमने के लिए, तो आप फ्लेम को ऑफ करें। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर मैंने एक स्टील का इस तरीके से बर्तन ले लिया है। आप कोई सीनी या फिर प्लेट वगैरह कुछ भी ले सकते हैं। इसको मैंने ऑयल से ग्रीस किया था और ऑयल ग्रीस हमने इसलिए किया है ताकि हमारे ये जो कतली हम जमाएंगे ये अच्छे से कट कर निकल जाएं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर बैटर जो है इसमें ऐड कर दिया है। बैटर ठंडा नहीं होना चाहिए, फ़ौरन ही हमें इसमें फ्लेम ऑफ करते ही इसमें पलटना है और इसको स्प्रेड करना है इस तरीके से। और हमें एक स्पून पे ऑयल लगाने के बाद इसको अच्छे से स्प्रेड कर लेना है ताकि ये चिपके नहीं। ये देखिए एकदम अच्छे से स्प्रेड हो गया है। थोड़ा सा हमें थिक रखना है ताकि हमें कतली कटे तो वो थोड़ा मतलब ऊपर मोटी होनी चाहिए। तो ये देखिए मैंने इसे पंद्रह मिनट रेस्ट पर रख दिया था। अब मुझे इसकी कटिंग कर लेनी है। तो आप इसको किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। मैंने इसको कतली की शेप में इस तरीके से कट कर लिया है। ये देखिए इजीली कट हो रहा है ये। आप थोड़ी शार्प नाइफ़ लीजिएगा। तो ये देखिए मैंने इसको नाइफ़ से कट किया है और ये देखिए कितने परफेक्टली निकल रहा है और बिल्कुल भी इसमें परेशानी नहीं होती है। आप आसानी के साथ इसे ट्राई कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनता है और जब आपके पास कोई सब्ज़ी ना हो तो आप इसको बनाकर ट्राई कर सकते हैं। बस बेसन होना चाहिए और ये सब्ज़ी झटपट से बनकर रेडी हो जाती है और एकदम परफेक्ट बनती है। आप इसको लंच में, डिनर में जब दिल चाहे आप इसे बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने ऑयल लिया है सरसों का और नॉन स्टिक कढ़ाई में हम इसको फ्राई करना है। ज़्यादा तेज़ नहीं होना चाहिए ऑयल, मीडियम फ्लेम पर हमें करना है क्योंकि ये बेसन की कतली हैं तो ये एकदम से जल भी सकती हैं। तो हमें इसको बस नॉर्मल फ्राई करना है एकदम गोल्डन और इसको बिल्कुल हमें मीडियम फ्लेम पर करना है। हल्के से इसको इस तरीके से हमें चलाते रहना है। ये देखिए जब ये थोड़ा सा सेट हो जाए तब आप इसको इसकी साइड को इस तरीके से चेंज कीजिएगा। ये हम ऐसे फ्राई कर कर भी खा सकते हैं, या ऐसे बहुत टेस्टी लगती हैं चटनी के साथ। और अगर आपको सालन में इसको ऐड करना है तो आप सालन में भी इसको ऐड कर कर खा सक के आप सब्ज़ी के तौर पर भी इसको खा सकते हैं। ये देखिए एकदम परफेक्टली फ्राई हो रहे हैं तो ये बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे, अच्छे से ये सेट हो जाता है बेसन। तो ये देखिए मैंने बस इसको गोल्डन किया है, ज़्यादा डार्क हमें इसको नहीं करना है। ये फ्राई हो जाए तो हम इसको ऑयल से बाहर निकाल लेना है। ये देखिए मैंने सभी फ्राई करके ऑयल से बाहर निकाल लिए हैं। इस तरीके से हमें सारे ही फ्राई कर लेने हैं। तो अब हमने फ्राई करने के बाद यहाँ पर दो बड़े चम्मच ऑयल ले लिया है और यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज को इस तरीके से रफ मतलब इसको थोड़ा दरदरा हमने इसको पीसा था, इसको हमें ऑयल के अंदर ऐड कर देना है। इसको अच्छे से चलाना है, फ्लेम को मीडियम रखना है। प्याज के बाद हमें यहाँ पर ऐड करना है लहसुन अदरक का पेस्ट, जो कि मैंने एक एक चम्मच लिया है। एक चम्मच हमें यहाँ पर धनिया पाउडर ऐड करना है, हमने ज़्यादा धनिया पाउडर यहाँ पर ऐड नहीं किया है। और एक चम्मच मैंने यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च और एक चम्मच मैंने नॉर्मल वाली जो मिर्च होती है वो ऐड की है, या कि टोटल मैंने दो चम्मच लाल मिर्च ऐड की है यहाँ पर। अच्छे से मिक्स कीजिएगा।
फ्लेम को हमें मीडियम रखना है, मसाले को अच्छे से भूनना है ताकि इसमें मसाले की स्मेल निकल जाए, लहसुन अदरक की स्मेल चली जाए। तो जब तक आप इसे अच्छे से नहीं भूनेंगे इसमें टेस्ट नहीं आएगा। तो इस बात का आपको ख़ास ख्याल रखना है कि इसको भूनना है। अब यहाँ पर मैंने क्वार्टर चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है तो कलर के लिए, तो मैंने हल्दी यहाँ पर ज़्यादा ऐड नहीं की है, बस थोड़ा सा कलर के लिए ऐड की है। तो देखिए मैंने इसको 20 से 25 मिनट लगातार भूना है बहुत अच्छे से, जब तक इस पर ऑयल ना आ जाए। अब यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच यहाँ पर दही ऐड करना है। दही से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, क्योंकि मैंने यहाँ पर टमाटर वगैरह कुछ ऐड नहीं किया है तो मुझे इसमें दही ऐड करना था। और इसको मैंने अच्छे से भूनना है जब तक दही अच्छे से नहीं भुन जाता और यहाँ पर ऑयल नहीं आ जाता सरफेस पर। तो हमें यहाँ 20 से 25 मिनट इसको लगातार भूनना है, फ्लेम मीडियम रखनी है। देखिए ऑयल आने लगा है। तो अब हमें यहाँ पर एक चम्मच कसूरी मेथी ऐड कर देनी है, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो कसूरी मेथी ऐड करेंगे तो आप बिल्कुल ऐसा फील करेंगे इसको खाते में जैसे कि हम कोई फ़िश वगैरह खाते हैं और उसका टेस्ट आता है, ये बिल्कुल सेम वैसा ही टेस्ट आता है। तो ये देखिए यहाँ पर ऑयल सरफेस पर आ गया है, मसाला भी अच्छे से भुन गया है जो कि आपको दिख रहा होगा। तो अब हमें यहाँ क्या करना है कि यहाँ पर पानी ऐड करना है। तो ये ये देखिए जिससे मैंने बेसन लिया था वो डेढ़ कप मैं यहाँ पर पानी ऐड करूँगी। आप जितना इसको इसकी ग्रेवी रखना चाहते हैं उतना रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर डेढ़ कप पानी ऐड किया है टोटल। और अब इसके अंदर हमें बॉयल ले लेना है। बॉयल जब इसमें से अच्छे से बॉयल आ जाए पानी के अंदर, तो ये देखिए मैंने इसको इतना ही थिक रखना था। आप इसमें ज़्यादा पानी भी ऐड कर सकते हैं, वैसे ही इतना बिल्कुल परफेक्ट रहता है। ये देखिए इसमें अच्छे से बॉयल आने लगा है। तो अब हमें क्या करना है कि यहाँ पर जो ऑयल आ गया है सरफेस पर, इसको हमें निकाल लेना है, क्योंकि जब हम ग्रेवी के अंदर बेसन की कतली ऐड करेंगे तो इसका ऑयल चला जाता है। तो मैंने यहाँ पर क्या किया है कि ऑयल को पहले ही यहाँ पर जब इसमें बॉयल आया है तो मैंने इसका ऑयल उतार लिया है ऊपर से अलग बर्तन में। देखिए इस तरीके से हमें बहुत इजीली इसका ऑयल निकल जाता है अलग। तो हमें इसका ऑयल अलग निकाल लेना है। ये देखिए मैंने एक बर्तन में ऑयल निकाल कर अलग कर लिया है। तो अब हमें यहाँ पर, अब हमें इसमें जो हमने कतली बेसन की फ्राई कर कर रखी थी वो हमें इसमें ऐड कर देनी है। तो अब हमें कोई टेंशन नहीं रहेगी, हमारा ऑयल चला भी जाए इसको ऐड करने के बाद। तो हमारे पास अलग से हमने एक बर्तन में ऑयल उतार कर रख लिया है। तो जब हम इसको सर्व करेंगे तो इसके अंदर हमें ऊपर से ऑयल डाल देना है। तो ये देखिए अभी अच्छे से हमें इसको मिक्स करना है। पाँच मिनट हमें इसको मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा पका लेना है। ज़्यादा हमें इसे कतली ऐड करने के बाद नहीं पकाना है क्योंकि ये टूट सकती है ना, तो इसलिए।
तो ये देखिए मैंने इसे इसको पाँच मिनट अच्छे से पकाया है बस, और फिर मैंने इसकी फ्लेम ऑफ कर दी है। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट हमारा बेसन का जो है, हमने बेसन से कतली बनाई है, उसका सालन रेडी किया है। ये बहुत ही टेस्टी बना था और मैंने इसे झटपट से बना लिया। कभी आपके घर में सब्ज़ी ना हो तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हमें इसको सर्व कर लेना है। तो देखिए कितना ज़बरदस्त बना है ना, ये देखने में इतना ज़बरदस्त लग रहा है तो खाने में कितना अच्छा होगा। बहुत ही टेस्टी बना था। मैं आपको क्या बताऊं, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हमें इसके ऊपर से ऑयल ऐड कर देना है जो हमने अलग निकाल कर रखा था। तो हमें सर्विंग टाइम पर ही इसको ऊपर से ऐड करना है, ताकि जब अगर इसका ऑयल चला भी जाए तो हमें, हमें ऊपर से ऑयल ऐड कर लेना है, क्योंकि हमने अलग उतार कर रख लिया था। अब हमें गार्निशिंग के लिए यहाँ पर हरा धनिया ऐड कर देना है। हरे धनिया से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। तो ये देखिए हमारी डिश बिल्कुल रेडी है। चैनल को सब्सक्राइब करें, बिल्कुल ना भूलें।